ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਹਿਲਾਉਣ ਵਾਲੇ NoteBandi ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਅੱਜ Supreme Court ਦੇ ਜੱਜਾਂ ਨੇ ਸਹੀ ਠਹਿਰਾਇਆ ਹੈ। ਜੀ ਹਾਂ, Supreme Court ਨੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। ਪੰਜ ਜੱਜਾਂ ਦੀ ਸੰਵਿਧਾਨਕ ਬੈਂਚ ਨੇ ਅੱਜ ਇਹ ਆਪਣਾ ਫੈਸਲਾ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਉਸ ਨੂੰ ਸਹੀ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਬੈਂਚ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 500 ਅਤੇ 1000 ਰੁਪਏ ਦੇ ਨੋਟਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਗੜਬੜ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਬੈਂਚ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਰਥਿਕ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਬਦਲਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਸੰਵਿਧਾਨਕ ਬੈਂਚ ਨੇ 4-1 ਦੇ ਬਹੁਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਸੁਣਾਇਆ। ਪੰਜ ਜੱਜਾਂ ਦੀ ਸੰਵਿਧਾਨਕ ਬੈਂਚ ਦੇ ਵਿੱਚ justice S Abdul Nazeer, B R Gavai, A S Bopanna, V Ramasubramanian ਅਤੇ ਜਸਟਿਸ ਬੀ ਵੀ ਨਾਗਰਤਨ ਸ਼ਾਮਲ ਸਨ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਸਟਿਸ ਬੀ ਵੀ ਨਾਗਰਤਨ ਨੇ ਬਾਕੀ ਚਾਰ ਜੱਜਾਂ ਦੀ ਰਾਏ ਤੋਂ ਵੱਖਰਾ ਫੈਸਲਾ ਲਿਖਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ NoteBandi ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸੀ, ਇਸ ਨੂੰ ਗਜ਼ਟ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਕਾਨੂੰਨ ਰਾਹੀਂ ਲਿਆਇਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਨਾਲ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਫੈਸਲੇ ਦਾ ਕੋਈ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਪਏਗਾ। ਉੱਥੇ ਹੀ Supreme Court ਦੇ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿਆਸੀ ਮਾਹੌਲ ਗਰਮਾ ਗਿਆ ਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਆਗੂ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ।
जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक Supreme Court का जो फैसला है वो यही है कि जो सरकार का निर्णय था Demonetisation के मुतल्लिक, वो एक आर्थिक नीति का के मुतल्लिक डिसीजन था और वो डिसीजन संविधान की मर्यादा के अनुकूल है, इसलिए Supreme Court ने इसको वैध ठहराया है। ये बहुत अहम मुद्दा था, इस पर बहुत अहम कानूनी नुक्ते पेश किए गए थे। कोर्ट ने अपने विचार और विवेक के मुताबिक जो फैसला किया है, अब उस फैसले को स्वीकार करना होगा। और एक बात मैं मानता हूं, कहीं ना कहीं यही भी कोर्ट के सामने रही होगी ज़रूर कि अब छः साल के बाद इस फैसले में जो पॉइंट्स हैं वो अब एकेडमिक हो गए हैं, ये कहा भी था, मगर उन्होंने फैसला किया है।
आज माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने NoteBandi को लेकर एक अहम फैसला सुनाया। ये फैसला चार एक का फैसला था। एक माननीय जज ने, जस्टिस ने डिसेंटिंग नोट भी अपना, एक विरोध भी अपना दर्ज किया। फैसले में NoteBandi के फैसले की जो प्रक्रिया है उसको सही ठहराया गया है। फैसले के ऊपर या फैसले के जो नतीजे निकले उस पर कोई चर्चा नहीं की, उस पर कोई निर्णय नहीं दिया। जो 1934 का RBI एक्ट है उसका सेक्शन 26 दो, यह फैसला सिर्फ उस पर केंद्रित था कि उसकी कोई अवहेलना नहीं हुई, उसका पालन हुआ गया। अलावा इसके माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने न इस पर कोई टिप्पणी की कि क्या NoteBandi से आतंकवाद कम हुआ, क्या NoteBandi से जो करेंसी सर्कुलेशन में थी, काला धन सर्कुलेशन में था, क्या वो कम हुआ।
इस सब पर कहीं कोई एक शब्द भी इस निर्णय में नहीं है। तो यह कह देना कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने NoteBandi को सही ठहराया है, मुझे लगता है गलत होगा। NoteBandi के फैसले की प्रक्रिया को सही ठहराया है, फैसले पर कोई टिप्पणी माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने नहीं की।